हेलो बच्चों, welcome to my academy. बच्चों लास्ट लेक्चर में हम बात कर रहे थे बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन की, ठीक है। एक बार रिकॉल कर लेते हैं वो सभी कंसेप्ट्स। सबसे पहले तो बच्चों बाइंडिंग एनर्जी का क्या मतलब था कि अगर आप किसी न्यूक्लियस को उसकी बाइंडिंग एनर्जी दे दो तो वो अपने न्यूक्लियॉन्स में ब्रेक हो जाता है, ठीक है। ये तो हो गई बाइंडिंग एनर्जी। या इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि जब न्यूक्लियॉन्स मिल करके एक न्यूक्लियस फॉर्म करते हैं तो कुछ एनर्जी रिलीज होती थी, उसको हम बोलते थे बाइंडिंग एनर्जी। दूसरा पॉइंट बच्चों ये था कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए कोई एक न्यूक्लियस है और उसके लिए कुछ बाइंडिंग एनर्जी की वैल्यू है, अगर हम उस बाइंडिंग एनर्जी को जितने भी न्यूक्लियॉन्स हैं उनमें इक्वली डिवाइड कर दें तो हमें पता चल जाएगा कि ऑन एन एवरेज पर न्यूक्लियॉन कितनी एनर्जी हम दे रहे हैं। न्यूक्लियस को ब्रेक करने के लिए ऑन एन एवरेज पर न्यूक्लियॉन कितनी एनर्जी दे रहे हैं, उसको बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। अब बच्चों इसको हम किससे रिलेट करते थे? स्टेबिलिटी से। जिस न्यूक्लियस के लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जितनी ज्यादा होगी, जिस न्यूक्लियस के लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जितनी ज्यादा होगी, वो न्यूक्लियस उतना ही ज्यादा स्टेबल होगा। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि बताओ इन दोनों में से कौन सा न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल है, तो आप ये देखोगे कि किस न्यूक्लियस के लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा है। जिसके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा है वो ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। ये बात अपने को समझ में आती है। अब जरा बच्चों यहां पर एक पॉइंट ये समझना, अगर हम बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का ग्राफ मास नंबर के साथ देखें, मतलब हम ये देखने जा रहे हैं कि जितने भी न्यूक्लियस हैं, ठीक है, उनके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन एक तरीके से स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है, एक तरीके से स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं। तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सभी न्यूक्लियस के लिए किस तरह से वेरी कर रही है, किसके लिए कितनी है, किसके लिए कितनी है, इस तरह से, ठीक है। तो बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो आपके सामने ग्राफ है, वाई एक्सिस पर यहां पर क्या है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, ठीक है, ये एमईवी में है, ये एमईवी में है, ठीक है, मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट या मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोल सकते हो। तो वाई एक्सिस पर क्या है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, और बच्चों एक्स एक्सिस पर क्या है, मास नंबर। अब पहले ग्राफ को बहुत ध्यान से देखो तो एक पॉइंट आपको ये दिखेगा, पहले बिल्कुल यहां से देखो कि मास नंबर बच्चों जहां पर कम है वहां से ग्राफ देखो ऐसे धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, ऐसे उठ रहा है ऊपर, और फिर यहां पर देखो यहां पर ये मैक्सिमम हुआ और फिर डिक्रीज होने लगा। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है, ठीक है, वो आपको इस ग्राफ में कहीं पर मैक्सिमम दिखाई दे रही है, तो बिल्कुल दिखाई दे रही है। ये जो पॉइंट है यहां पर हमें बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन मैक्सिमम दिखाई दे रही है। ये जानते हैं किसके लिए है? ये है बच्चों यहां पर Fe56 के लिए।
ठीक है, ये जो पॉइंट है ये किसको शो कर रहा है, Fe56 को शो कर रहा है। यानी कि हम ये बोलेंगे कि मास नंबर 56 पर बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन मैक्सिमम है, और कितनी होती है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन की मैक्सिमम वैल्यू बच्चों होती है 8.75 MeV, अप्रॉक्स रिजल्ट है ये। और ये किसके लिए है, ये है for A is equal to 56। यानी कि बच्चों हम ये बोल सकते हैं कि जो ये Fe56 है ये मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस है, मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस है। ठीक है, जरा ध्यान से समझिएगा। ये जो Fe56 है ये बच्चों यहाँ पर मोस्ट, मैंने यहाँ पर ये नहीं बोला कि मोस्ट स्टेबल एटम है, मैंने बोला मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस है। भाई अभी मैंने आपको बताया स्टेबिलिटी कैसे चेक करनी है कि जिसके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जितनी ज्यादा है वो उतना ज्यादा स्टेबल है। तो इस ग्राफ के हिसाब से हमें पता चला कि जहां पर बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा है वो किसके लिए है, A is equal to 56, यानी कि Fe56 most stable nucleus है। ठीक है, क्वेश्चन अगर डायरेक्ट पूछा जाए तो आप बता सकते हैं। और कितनी है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, 8.75 MeV। ठीक, अब बच्चों यहां पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इसको और अच्छे से एनालाइज करते हैं, जरा समझिएगा। अगर हम यहां पर A is equal to 30 पर बात करें, ठीक है, देखो A is equal to 30, बच्चों यहां पर कहीं होगा A is equal to 30, तो इसको ऐसे ब्रेक कर लेते हैं, देखो इस तरीके से। तो बच्चों यहां पर आपको मिल गया A is equal to 30, ये देखिए ऐसे, ठीक है, यहां पर A की वैल्यू कितनी है, 30 है। और यहां पर बच्चों कहीं अपने को A is equal to 170 मिल जाएगा, ये देखिए ऐसे। तो यहां पर हमने ले लिया A is equal to 170, ठीक है। तो अगर आप देखो तो यहां पर हम इसको तीन जोन में डिवाइड कर रहे हैं, ये जो पूरा ग्राफ है इसको तीन रीजन में डिवाइड कर रहे हैं, तीन जोन में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। पहला जोन बच्चों यहां पर हो गया, सेकंड रीजन ये हो गया, और थर्ड जोन या थर्ड रीजन ये हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड इस तरह से हमने डिवाइड कर लिया। अब आप ये देखो कि फर्स्ट जोन में जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है उसकी वैल्यू ये है, ये है, है ना, ये इस तरह से, ये आपको बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन मिल रहा है। थर्ड जोन में देखो तो ये बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है, जबकि सेकंड जोन में देखो तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन की वैल्यू ये है, है ना, यहां से देख सकते हो। तो अगर आपसे पूछा जाए फर्स्ट सेकंड और थर्ड में कंपेयर करें, फर्स्ट सेकंड और थर्ड में कंपेयर करें बच्चों, फर्स्ट क्या है, ए लेस देन 30। अगर हम यहां पर जोन फर्स्ट की बात करें तो बच्चों ये क्या है, ये वो है जिसके लिए ए 30 से कम है, ठीक है, ए लेस देन 30। अगर बच्चों यहां पर हम बात करते हैं सेकंड जोन की, ठीक है, अगर हम यहां पर जोन सेकंड की बात करें, ठीक है, तो ये क्या है, 30 से 170, ये है बच्चों 30 से 170 के बीच में। और वहीं अगर हम जोन 3 की बात करें तो ये है बच्चों ए ग्रेटर देन 170, ठीक है, इस तरह से।
तो बच्चों यहां पर जरा समझना कि ये जोन वन ये जो है थर्टी से कम मास नंबर वाले, तो लेस देन थर्टी का मतलब क्या हो गया, लाइट न्यूक्लियाई की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं, लाइट न्यूक्लियाई की बात कर रहे हैं। और बच्चों 170 के ऊपर चले जाओगे तो हैवी न्यूक्लियाई की बात करोगे, ठीक है, यहां पर आप हैवी न्यूक्लियाई की बात कर रहे हो, ठीक। और यहां पर देखें बच्चों तो ये मिड रेंज न्यूक्लियाई हो गए, इनको आप क्या बोल सकते हो, मिड रेंज न्यूक्लियाई। अच्छा, अब जो हमें समझना है वो देखो बच्चों, यहां पर अगर देखा जाए कि इन तीनों जोन में या इन तीनों रीजन में बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा आपको किस जोन में दिखाई दे रही है? भाई देखो यहां पर सेकंड जोन में बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा है, बाकी इसमें कम है, इसमें कम है, इसमें सबसे ज्यादा है। तो बच्चों बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन की वैल्यू जोन टू के लिए सबसे ज्यादा, मतलब कि जो मिड रेंज न्यूक्लियाई है ना बहुत हल्के ना बहुत भारी है ना, ना हम थर्टी से कम है ना वन सेवेंटी से आगे, हम थर्टी और वन सेवेंटी के बीच में जो न्यूक्लियाई हैं उनकी बात कर रहे हैं, जिनके लिए मास नंबर थर्टी से वन सेवेंटी के बीच में है। तो जो मिड रेंज न्यूक्लियाई है उनके लिए बच्चों बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन देखो सबसे ज्यादा दिख रहा है, यानी कि मोस्ट स्टेबल हो गए। मतलब इनमें अगर हम कंपेयर करें तो जो जोन टू है ये बच्चों यहां पर आ, कह सकते हो मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियाई है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा स्टेबल न्यूक्लियाई अगर इन दोनों में कंपेयर किया जाए इन तीनों जोन में, तो जोन टू के जो न्यूक्लियस हैं वो ज्यादा स्टेबल हैं, ठीक है। तो एक चीज तो ये समझ में आती है, छोटी छोटी चीजें समझते चलना, यानी कि लाइट न्यूक्लियाई और हैवी न्यूक्लियाई से ज्यादा स्टेबल कौन से हैं, मिड रेंज न्यूक्लियाई, यही तो बोलोगे। लाइट न्यूक्लियाई और हैवी न्यूक्लियाई से ज्यादा स्टेबल कौन से हैं, मिड रेंज, क्योंकि मिड रेंज न्यूक्लियाई के लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कंपैरेटिवली ज्यादा है, ठीक, यहां तक समझ में आता है। अब बच्चों देखो एक बात तो आपको पता है, ठीक है, एक बात तो आपको पता है कि हर कोई स्टेबिलिटी गेन करना चाहता है। दुनिया में कोई भी प्रोसेस होता है अगर अपने आप हो रहा है तो वो हमेशा स्टेबिलिटी गेन करना चाहता है, ठीक है। और बच्चों स्टेबिलिटी गेन करने का मतलब है एनर्जी को रिलीज करना, ज्यादा स्टेबल होने का मतलब ज्यादा एनर्जी रिलीज करना। जरा समझना ये सारे फैक्टर, ठीक है। देखो बच्चों अगर फर्स्ट रीजन में देखें, जोन वन में देखें, तो यहां छोटे-छोटे न्यूक्लियस हैं, हल्के न्यूक्लियस हैं, लाइट न्यूक्लियाई हैं। तो ये जो छोटे-छोटे न्यूक्लियस हैं जब ये कंबाइन होंगे और कंबाइन होके एक मिड रेंज न्यूक्लियाई बनाएंगे, ऐसा हो सकता है?
आगे हम लोग बात करेंगे इस पर, अभी के लिए बस थोड़ा सा समझ लेते हैं कि दो छोटे-छोटे न्यूक्लियस कंबाइन हुए, फ्यूजन हुआ। क्या हुआ इनका? फ्यूजन हुआ। तो जो दो हल्के छोटे-छोटे न्यूक्लियस का फ्यूजन हुआ और वो एक मिड रेंज न्यूक्लियाई बना दे, एक मिड रेंज न्यूक्लियाई बना दे, ठीक है। तो इस प्रोसेस में बच्चों अगर आपसे पूछा जाए स्टेबिलिटी बढ़ रही है कि कम हो रही है, ऑब्वियस सी बात है स्टेबिलिटी बढ़ रही है भाई। इस रीजन और इस रीजन, हल्के न्यूक्लियस और भारी न्यूक्लियस से कंपेयर करोगे तो मिड रेंज न्यूक्लियाई ज्यादा स्टेबल है, तो हर कोई चाहेगा कि स्टेबिलिटी की तरफ चलें, ठीक है। तो छोटे-छोटे न्यूक्लियस, ठीक है, ये कंबाइन होके क्या बनाएँगे, मिड रेंज न्यूक्लियाई। इस प्रोसेस को बच्चों बोलते हैं हम फ्यूजन, ठीक है, फ्यूजन, ठीक। अच्छा इधर देखो, एक बड़ा न्यूक्लियस, एक हैवी न्यूक्लियस क्या दो या तीन छोटे-छोटे, या फिर आप इसको बोल सकते हो मिड रेंज न्यूक्लियाई में ब्रेक हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, ये भी तो स्टेबिलिटी गेन करना चाहता है। एक हैवी न्यूक्लियाई, एक हैवी न्यूक्लियाई, यहाँ पर एक हैवी न्यूक्लियस है, अगर वो मिड रेंज न्यूक्लियाई में ब्रेक हो जाए, ठीक है, मान लीजिए एक हैवी न्यूक्लियस है और दो मिड रेंज न्यूक्लियाई में ब्रेक हो जाए, तो इसमें भी तो स्टेबिलिटी बढ़ रही है, यानी कि एनर्जी यहाँ पर भी रिलीज होगी। इस प्रोसेस को बच्चों बोलते हैं फिजन, ठीक है। तो एक पार्ट है फ्यूजन, दूसरा है फिजन। फ्यूजन में क्या हो रहा है कि दो छोटे-छोटे न्यूक्लियाई फ्यूज होके क्या बना रहे हैं, मतलब उनका फ्यूजन हो रहा है, मिल करके क्या बना रहे हैं, मिड रेंज न्यूक्लियाई। और फिजन में क्या हो रहा है, एक बड़ा न्यूक्लियस ब्रेक हो रहा है, अ, मिड रेंज न्यूक्लियाई में, मतलब कि, अ, छोटे न्यूक्लियस हो या बड़े न्यूक्लियस हो, वो हमेशा मिड रेंज न्यूक्लियाई में कन्वर्ट होना चाहते हैं, जिससे कि वो ज्यादा स्टेबल हो सकें। और जब भी बच्चों स्टेबिलिटी बढ़ेगी एनर्जी रिलीज होगी, यानी कि, अ, फिजन वाला, फिजन हो या फ्यूजन हो, दोनों में एनर्जी रिलीज होगी। इस प्रोसेस में भी एनर्जी रिलीज होगी, इस प्रोसेस में भी एनर्जी रिलीज होगी, ठीक है। इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। तो अभी के लिए जो अपने को समझना है वो एक पॉइंट तो ये कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन की अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा Fe56 के लिए, मतलब कि मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस कौन सा है, Fe56। दूसरा पॉइंट बच्चों अगर हम देखें तो इस ग्राफ को तीन जोन में डिवाइड किया, 30 से कम और 170 से ज्यादा, ये दोनों कम स्टेबल हैं। किनके कंपैरिजन में? 30 और 170 के बीच वाले जो न्यूक्लियाई हैं, यानी कि मिड रेंज न्यूक्लियाई के कंपैरिजन में, ठीक है। तो लाइट न्यूक्लियस हो या हैवी न्यूक्लियस हो, वो हमेशा किधर आना चाहेंगे, मिड रेंज में कन्वर्ट होना चाहेंगे। तो चाहे वो फ्यूजन हो या फिर फीजन हो, कोई भी तरीका हो, ठीक है, वो स्टेबिलिटी गेन करना चाहेंगे, मतलब एनर्जी रिलीज होगी, ठीक। यहां तक समझ में आता है बच्चों। एक पॉइंट और यहां पर देख लीजिए कि जो सेकंड जोन है इसमें बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ऑलमोस्ट कांस्टेंट है। मैं नहीं कह रहा कांस्टेंट है, मैं कह रहा हूं ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, मतलब थोड़ा बहुत वेरिएशन है।
जैसे Fe के लिए तो चलो मैक्सिमम है, बाकी आगे पीछे अगर आप कंपेयर करोगे ना तो जैसे 8.75 हो गया तो किसी के लिए 8.6 हो गया, ठीक है, किसी के लिए, अ, 8.65 हो गया, इस तरह से, मतलब बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं है, या 8.7 हो गया किसी के लिए। तो बच्चों यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ बहुत ज्यादा वेरिएशन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि जो मिड रेंज न्यूक्लियाई है इसमें बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन में बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं है, बहुत ज्यादा ऊपर नीचे नहीं हो रहा है, इसलिए आप कह सकते हो ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये तीनों पॉइंट्स एक बार देख लेते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि जो न्यूक्लियाई 30 से 170 के बीच में है उनके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, और मैक्सिमम बच्चों किसके लिए 56 के लिए कितना है वो बता दिया। दूसरा आपको ये याद रखना है, चाहे वो लाइट न्यूक्लियाई हो या हैवी न्यूक्लियाई हो, 30 से कम या 170 से ज्यादा, उनके लिए बाइंडिंग एनर्जी कम है, मतलब कि सेकेंड जोन से कंपेयर करें तो कम है, मतलब कि वो सेकेंड वालों से कम स्टेबल है, ठीक है। आप इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। बच्चों अब हम यहाँ पर बात करने जा रहे हैं Q value of a nuclear reaction, यानी कि आपको एक न्यूक्लियर रिएक्शन गिवन होगी और आपको उसकी क्यू वैल्यू फाइंड करनी है। देखो इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले तो बच्चों यहाँ पर यह समझो कि सपोज कोई एक न्यूक्लियर रिएक्शन हम लिखते हैं, तो रिएक्टेंट साइड में मान लीजिए बच्चों यहाँ पर अपने पास ए और बी दो न्यूक्लियस हैं, और न्यूक्लियर रिएक्शन होने के बाद यहाँ पर मान लीजिए सी और डी इस तरीके से आपको प्रोडक्ट मिलता है। एक बात आप यहाँ पर समझना, जैसे बच्चों केमिकल रिएक्शन होती है उनमें क्या होता है कि अगर दो केमिकल एक दूसरे के कांटेक्ट में हैं तो वो रिएक्ट कर जाएँगे, ठीक है। अगर दो केमिकल एक दूसरे के कांटेक्ट में आ गए तो वो रिएक्ट कर जाएँगे। लेकिन बच्चों न्यूक्लियर रिएक्शन में ऐसा नहीं होगा कि दो न्यूक्लियस अगर एक दूसरे के कांटेक्ट में है तो वो न्यूक्लियर रिएक्शन प्रोसीड हो गई, ऐसा नहीं होगा। यहां पर कोलिजन की इंपॉर्टेंस है। जैसे मान लीजिए बच्चों यहां पर कोई एक न्यूक्लियस है और एक न्यूट्रॉन उस न्यूक्लियस से आके हिट करता है या कोलाइड करता है, या फिर कोई एक न्यूक्लियस है और एक अल्फा पार्टिकल आकर के इससे कोलाइड करता है, या फिर दो न्यूक्लियस के पास कुछ काइनेटिक एनर्जी है, मोशन करते हुए आ रहे हैं और कोलाइड कर गए, इसके बाद न्यूक्लियर रिएक्शन प्रोसीड होगी। मतलब यहाँ पर कोलिजन की इंपॉर्टेंस है। ऐसा नहीं होगा कि दो न्यूक्लियस हैं और एक दूसरे के पास आपने रख दिए तो, अ, यहाँ पर रिएक्शन हो गई और उसके बाद आपको प्रोडक्ट मिल गया, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर क्या होगा, या तो दोनों न्यूक्लियस मोशन कर रहे होंगे या एक न्यूक्लियस रेस्ट में होगा, दूसरा उससे आके कोलाइड करेगा, और जब कोलिजन होगा उसके बाद न्यूक्लियर रिएक्शन प्रोसीड होगी। तो कोलिजन की इंपॉर्टेंस है और कोलिजन के लिए काइनेटिक एनर्जी होनी चाहिए।
यानी कि बच्चों हो सकता है यहाँ पर कि ए मोशन करते हुए आए और बी से कोलाइड कर जाए, या ये भी हो सकता है ए और बी दोनों मोशन कर रहे हो और कोलिजन हो गया हो। उसके बाद न्यूक्लियर रिएक्शन फिर वहाँ पर प्रोसीड होगी और सी और डी यहाँ पर फॉर्म होंगे, और जब सी और डी बनेंगे तो सी और डी दोनों के पास कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी, ठीक है। तो ये चीज बच्चों यहाँ पर समझनी है कि ए और बी के पास भी काइनेटिक एनर्जी है और प्रोडक्ट जो यहाँ पर बन रहा है उसके पास भी काइनेटिक एनर्जी है, और यहाँ पर कोलिजन हुआ होगा तब जाके रिएक्शन आगे हुई, ठीक है। तो इस चीज को जरा दिमाग में थोड़ा क्लियर रखिएगा। तो केमिकल रिएक्शन से थोड़ा सा डिफरेंट है न्यूक्लियर रिएक्शन। तो यहाँ पर कोलिजन की इंपॉर्टेंस है, काइनेटिक एनर्जी की इंपॉर्टेंस है। अब बात करते हैं बच्चों क्यू वैल्यू की। देखो क्यू वैल्यू कैसे हम समझेंगे, तो बच्चों सबसे पहले तो देखो क्यू वैल्यू को कैसे डिफाइन किया गया है। क्यू वैल्यू को डिफाइन किया गया है rest mass energy of reactant minus rest mass energy of product. जरा समझो इसको क्या मतलब आप थोड़ा समझिए इस चीज को, ठीक है। हम यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि भाई क्यू वैल्यू क्या है, किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन की क्यू वैल्यू क्या है, तो बोला गया भाई रिएक्टेंट साइड देखो रेस्ट मास एनर्जी कितनी है और प्रोडक्ट साइड देखो रेस्ट मास एनर्जी कितनी है, और रिएक्टेंट की रेस्ट मास एनर्जी में प्रोडक्ट की रेस्ट मास एनर्जी माइनस कर दो, आपको क्यू वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। बच्चों इसको चलो एक छोटा सा एग्जांपल लेके समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि बच्चों रिएक्टेंट साइड जो रेस्ट मास है मान लीजिए 10 एएमयू है, थोड़ी देर के लिए एग्जांपल ले लो कि रिएक्टेंट साइड जो रेस्ट मास है थोड़ी देर के लिए मान लीजिए 10 एएमयू है आपके समझने के लिए, और प्रोडक्ट साइड जो रेस्ट मास है वो मान लीजिए 9.8 एएमयू है। उधर कितना था 10 एएमयू, मतलब रिएक्शन होने से पहले रेस्ट मास कितना था 10 एएमयू, रिएक्शन होने के बाद जो प्रोडक्ट बना उसका रेस्ट मास कितना है 9.8 एएमयू। कितना रेस्ट मास है जो अब आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, 0.2 एएमयू। भाई उधर कितना था 10, इधर कितना है 9.8। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन क्या आएगा कि सर 0.2 एएमयू का रेस्ट मास कहाँ चला गया? थोड़ा सोचो इसके बारे में, तो क्यू वैल्यू का फील आएगा, तब समझ में आएगा चाहे ये हो रहा है। तो आपका क्वेश्चन क्या हुआ सर, उधर 10, 10 एएमयू का रेस्ट मास था, इधर 9.8 एएमयू का रेस्ट मास है, तो ये बताइए 0.2 एएमयू का रेस्ट मास कहाँ चला गया? तो सीधा सीधा आंसर है बच्चों कि वो जो 0.2 एएमयू का रेस्ट मास आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, ठीक। वो किसमें कन्वर्ट हो गया? एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, मतलब कि उतना एनर्जी रिलीज हो गई, ऐसा आप बोल सकते हो। जो रेस्ट मास आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, जो हमने यहाँ लिखा है ना रिएक्टेंट का rest mass energy minus product की रेस्ट मास एनर्जी, तो वो जो एनर्जी आपको नहीं दिख रही है वो बेसिकली, या जो आपको मास नहीं दिख रहा है वो किसमें कन्वर्ट हो गया? एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। तो वही तो ये एनर्जी है जिसको हम क्यू वैल्यू बोल रहे हैं।
जैसे वहाँ पर 10 है, यहाँ पर 9.8 एमयू है, तो 0.2 एमयू जो आपको नहीं दिख रहा है उसको जब आप एनर्जी में कन्वर्ट करोगे तो जो एनर्जी मिलेगी वही एनर्जी क्या है बच्चों, क्यू वैल्यू, इस रिएक्शन की क्यू वैल्यू। ठीक, ये चीज समझ में आ गई। यानी कि जितना रेस्ट मास एनर्जी में कन्वर्ट हो गया वो जो एनर्जी आपको मिल रही वो क्या है, क्यू वैल्यू। तो एक तो बच्चों इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, पहली बात तो ये हो गई। अच्छा, अब बात आती है बच्चों की न्यूक्लियर रिएक्शन के अंदर ये क्यू वैल्यू हमें किस फॉर्म में दिखाई देगी। चलो ये तो समझ में आ रहा है कि हाँ भाई क्यू वैल्यू एक तरीके से कितनी एनर्जी यहाँ पर रिएक्शन में रिलीज हो रही वो क्यू वैल्यू है, लेकिन बच्चों ये किस फॉर्म में दिखाई देगी आपको? क्या ये हीट के फॉर्म में रिलीज हो जाएगी? ऐसा नहीं होगा। देखो क्या होगा अब बच्चों, देखो अगर हम एनर्जी प्लस मास हम जानते हैं कंजर्व है भाई, रिएक्टेंट साइड में टोटल, या तो आप उसको टोटल एनर्जी बोल दो या energy plus rest mass energy बोल दो, kinetic energy plus rest mass energy. तो conservation of mass plus energy अगर हम यूज करें, जरा बच्चों यहाँ पर समझना, रिएक्टेंट साइड में अगर आप देखो तो ए की टोटल एनर्जी का मतलब क्या है, ए की रेस्ट मास एनर्जी, यानी कि बच्चों इसको हम लिख सकते हैं रेस्ट मास एनर्जी क्या होगी बच्चों यहाँ पर, M A into C square. भाई ए की रेस्ट मास एनर्जी कितनी होगी, M A into C square plus A के पास कुछ काइनेटिक एनर्जी भी होगी तो उसको हमने लिख दिया के ए। तो ये क्या हो गया बच्चों, ए की rest mass energy plus kinetic energy. इसी तरह से बी की बात करें तो बी की rest mass energy M B into C square और बी की काइनेटिक एनर्जी के बी। अच्छा दूसरी साइड आ जाओ, प्रोडक्ट साइड। तो प्रोडक्ट साइड देखो बच्चों, सी के लिए rest mass energy M C into C square और सी के लिए बच्चों काइनेटिक एनर्जी के सी। इसी तरह से डी की बात करें तो डी के लिए बच्चों M D into C square plus ये हो गया के डी, ठीक, ऐसे लिख लिया। अब जरा बच्चों यहाँ पर देखो, अगर मैं यहाँ पर M A into C square, बहुत ध्यान से समझना, M A into C square plus M B into C square, ये एक साथ कर लूँ, ठीक, माइनस ये दोनों टर्म इधर ले आओ तो ये हो जाएगा M C into C square plus M D into C square, ठीक है, ऐसे। तो बच्चों ये जो अपने पास आया वो क्या है, ध्यान से देखो, तो ये लिखा हुआ है बच्चों rest mass energy of reactant, और ये है बच्चों यहाँ पर rest mass energy of product. और जब आपने रिएक्टेंट में प्रोडक्ट की रेस्ट मास एनर्जी सब्ट्रैक्ट की, देखो दूसरी साइड क्या आ रहा है, के सी प्लस के डी, ये तो लिखा ही हुआ है, माइनस ये बच्चों यहाँ पर क्या है, के ए प्लस के बी, ऐसे। तो बच्चों ये के सी प्लस के डी क्या है, ये है काइनेटिक एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट और ये क्या है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट, यही तो मिला। यानी कि बच्चों क्यू वैल्यू को अब हम ऐसे भी लिख सकते हैं, क्यू वैल्यू को अब हम ऐसे भी लिख सकते हैं, kinetic energy of product minus kinetic energy of reactant, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं, समझना। यानी कि बच्चों जिस क्यू वैल्यू को आप क्या लिख रहे थे कि रिएक्टेंट की rest mass energy minus product की रेस्ट मास एनर्जी, उसी क्यू वैल्यू को अब हम ऐसे भी लिख सकते हैं प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी माइनस रिएक्टेंट की काइनेटिक एनर्जी। चलो इसको भी थोड़ा समझते हैं बच्चों, बिल्कुल सिंपल सी बात है। जैसे मान लीजिए कि आपको जितनी, जितना बच्चों यहां पर रेस्ट मास, जैसे मान लीजिए यहां पर मैंने बोला 10 था, यहां पर 9.8 था, तो वो जो 0.2 का रेस्ट मास था वो एनर्जी में कन्वर्ट हुआ। वो जो एनर्जी में बच्चों कन्वर्ट हुआ वो क्या होगा, वो प्रोडक्ट साइड ही तो ऐड हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। मतलब सीधी सीधी बात समझ में आ रही है कि जो एनर्जी बच्चों यहां पर या जितना रेस्ट मास आपको एनर्जी में कन्वर्ट होता हुआ दिख रहा है वो एनर्जी प्रोडक्ट को ही मिल जाएगी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। बात समझ में आ रही? प्रोडक्ट को ही मिल जाएगी किस फॉर्म में, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। यानी कि जो एनर्जी बच्चों यहां पर हम बोलते हैं ना कि जैसे मान लो कुछ एनर्जी रिलीज हुई, क्यू वैल्यू रिलीज हो गई, एनर्जी रिलीज हो गई, तो जो एनर्जी रिलीज हो रही वो यहां पर प्रोडक्ट को ही मिल जाएगी in form of kinetic energy. ठीक, तो न्यूक्लियर रिएक्शन में जो एनर्जी यहां रिलीज हो रही वो प्रोडक्ट को ही काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में रिलीज होने का मतलब ये नहीं कि बाहर चली गई, जो एनर्जी रिलीज हुई वो इन्हीं को मिल गई, मतलब कि एनर्जी इन्हीं के बीच में शेयर हो जाएगी, ठीक है, प्रोडक्ट के बीच में। तो आप इसको बच्चों ऐसे भी लिख सकते हो। अब एक और तरीका है इसको लिखने का, वो और ध्यान से समझना। देखो जैसे बच्चों यहां पर अगर आप ध्यान से देखो, ये जो ए बी सी डी है ना, इनको जरा समझना बच्चों। ए क्या है, एक न्यूक्लियस है, ठीक, ए क्या है, एक न्यूक्लियस है, ठीक। अगर मैं इस न्यूक्लियस को इसकी बाइंडिंग एनर्जी दे दूं, यानी कि बाइंडिंग एनर्जी ऑफ ए, ऐसे लिख लेते हैं, मतलब ए न्यूक्लियस को उसकी बाइंडिंग एनर्जी मैंने दे दी, तो क्या बच्चों यहां पर आपको न्यूक्लियॉन्स मिल जाएंगे? भाई किसी भी न्यूक्लियस को उसकी बाइंडिंग एनर्जी दे दोगे तो वो न्यूक्लियॉन्स में ब्रेक हो जाएगा, तो यहां पर आपको ए के न्यूक्लियॉन्स मिल जाएंगे, ए के न्यूक्लियॉन्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहां पर मैं कुछ लिख नहीं रहा हूं, बस आप ऐसा समझ लो यहां पर क्या है, न्यूक्लियॉन्स है ए के। इसी तरह से बच्चों यहां पर आप समझो अगर बी को उसकी बाइंडिंग एनर्जी दे दी जाए तो क्या होगा, तो बी अपने न्यूक्लियॉन्स में ब्रेक हो जाएगा। तो यानी कि यहां पर है ए के न्यूक्लियॉन्स, यहां पर है बी के न्यूक्लियॉन्स, ठीक। अच्छा, टोटल बच्चों जो न्यूक्लियॉन्स है, ध्यान से समझना, ये जो टोटल न्यूक्लियॉन्स हैं यहां पर, ठीक है, टोटल न्यूक्लियॉन्स, ठीक है, वो रिएक्टेंट साइड है, है ना। ये किस साइड है बच्चों, रिएक्टेंट साइड है। मतलब आप ऐसा समझो कि टोटल न्यूक्लियॉन्स हमें मिल गए। अब जरा समझना, ठीक है, अब इसको हटा देते हैं। अब जो भी ये न्यूक्लियॉन्स हैं इसमें से कुछ न्यूक्लियॉन मान लीजिए बच्चों सी बना रहे हैं और बचे हुए न्यूक्लियॉन डी बना रहे हैं, क्योंकि सी और डी बन रहा है।
ठीक है, तो क्या हुआ, कुछ न्यूक्लियॉन से बच्चों क्या बना यहाँ पर, जरा समझना, कुछ न्यूक्लियॉन से यहाँ पर क्या बना, सी। तो जब न्यूक्लियॉन्स मिलकर के कोई न्यूक्लियस बनाते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है। तो जब कुछ न्यूक्लियॉन्स मिलकर के सी बनाएँगे तो बच्चों सी की बाइंडिंग एनर्जी रिलीज हो जाएगी, और बचे हुए न्यूक्लियॉन्स जब यहाँ पर डी बनाएँगे तो डी की बाइंडिंग एनर्जी रिलीज हो जाएगी। ठीक है, ऐसा भी तो लिख सकते हैं। यानी बच्चों यहाँ पर क्या रिजल्ट मिला, यहाँ पर रिजल्ट ये मिला कि ए और बी न्यूक्लियस थे, उनको हमने बाइंडिंग एनर्जी दी तो सी और डी बना और बाइंडिंग एनर्जी उधर रिलीज हो गई। तो बच्चों रिजल्ट क्या है कि A plus B plus binding energy of A plus binding energy of B, मतलब बच्चों बाइंडिंग एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट, यही तो है ना। और दूसरी साइड बच्चों अगर आप देखो तो क्या है यहाँ पर, सी है, डी है, और इन दोनों को ऐड करोगे तो बाइंडिंग एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट, ऐसा लिख सकते हो। ठीक है, ऐसे तो लिख सकते हो। तो मतलब बच्चों यहाँ पर क्या बना, ए प्लस बी और इधर मान लीजिए बन गया सी प्लस डी, तो ये हो गया बच्चों यहाँ पर binding energy of product minus binding energy of reactant, ऐसे भी लिख सकते हो। तो क्या बच्चों यहाँ पर एक चीज अपने को समझ में आ रही है, ठीक है, और वो ये है कि हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि भाई कितनी एनर्जी रिलीज होगी या क्यू वैल्यू क्या होगी, तो यही तो बच्चों क्यू वैल्यू है, सीधा सीधा लिख सकते हो, यही तो क्यू वैल्यू है भाई। ए और बी न्यूक्लियस हो गया, सी और डी इधर आपको प्रोडक्ट मिल गया, ये उधर जाके सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो क्यू वैल्यू को बच्चों ऐसे भी लिख सकते हैं, यानी क्यू वैल्यू को लिखने के तीन तरीके हैं। अगर आप रेस्ट मास एनर्जी के टर्म में लिख रहे हो तो रिएक्टेंट की rest mass energy minus product की rest mass energy, reactant minus product. और अगर आप काइनेटिक एनर्जी या बाइंडिंग एनर्जी के टर्म्स में लिख रहे हो तो kinetic energy of product minus reactant, product minus reactant. तो काइनेटिक एनर्जी और बाइंडिंग एनर्जी में लिखोगे तो प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करो, और अगर रेस्ट मास एनर्जी के टर्म में लिख रहे हो तो रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करो। पहले आप इतना नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों यहाँ पर आपने देखा कि क्यू वैल्यू फाइंड करने के लिए हम इसको तीन तरीके से लिख सकते हैं। ये तीनों ही तरीके आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो क्यू वैल्यू को लिखने का, अ, पहला तरीका बच्चों यहाँ पर क्या है कि आप इसको लिख लें रेस्ट मास एनर्जी। अगर आप इसको बच्चों रेस्ट मास एनर्जी के टर्म्स में लिख रहे हो तो रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना, ठीक है। तो rest mass energy of reactant minus rest mass energy of product, ठीक है। और इसको थोड़ा समझते हुए भी चलिएगा, ठीक है, कि हमने रिएक्टेंट की रेस्ट मास एनर्जी में प्रोडक्ट की रेस्ट मास एनर्जी सब्ट्रैक्ट की, मतलब क्या है कि रिएक्टेंट साइड पर रेस्ट मास ज्यादा है, प्रोडक्ट साइड पर रेस्ट मास कम है, तो बचा हुआ रेस्ट मास कहां गया, एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, वही क्या है क्यू वैल्यू, ठीक। ये चीज समझ में आ गई ऐसे। दूसरा, जब हमने क्यू वैल्यू को काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में लिखा तो फिर हमने बच्चों इसको कैसे लिखा, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, यानी कि प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी माइनस रिएक्टेंट की काइनेटिक एनर्जी। अब इसको कैसे समझोगे, देखो भाई हमने क्या बोला कि रिएक्टेंट में रेस्ट मास ज्यादा था, प्रोडक्ट में रेस्ट मास कम था, तो बचा हुआ रेस्ट मास कहां गया? एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। वो एनर्जी किस फॉर्म में इनको मिली? काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। तो अगर प्रोडक्ट साइड रेस्ट मास कम है तो प्रोडक्ट साइड ही तो काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी। तो kinetic energy of product minus kinetic energy of reactant, मतलब कितना एनर्जी रिलीज हुआ है वो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में ही मिल रहा है। जैसे मान लीजिए बच्चों कि रिएक्टेंट साइड काइनेटिक एनर्जी 2 जूल है या 2 एमईवी है और प्रोडक्ट साइड जो काइनेटिक एनर्जी वो 5 एमईवी है, तो दिमाग में क्या आई है, ये 3 एमईवी की काइनेटिक एनर्जी एक्स्ट्रा कहां से आ गई? तो ये कहां से आई है? जो रेस्ट मास आपको यहां पर कम दिखाई दे रहा है ना, वही कन्वर्ट हुआ है एनर्जी में और वही आपको काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में दिखाई दे रहा है। दूसरा बच्चों इसको, अ, एक और तरीका लिखने का, वो बाइंडिंग एनर्जी का है कि आप प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी में, प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी में रिएक्टेंट की बाइंडिंग एनर्जी माइनस कर दो। बच्चों यहां से भी देखो आप समझ सकते हो, अगर प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है तो उसकी बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा होगी। हर तरह से आप समझ सकते हो इसको। भाई ऐसा देखो, रेस्ट मास रिएक्टेंट साइड ज्यादा है, प्रोडक्ट साइड कम है, तो अगर रेस्ट मास डिक्रीज हो रहा है इसका मतलब जितना डिक्रीज हुआ वो एनर्जी में कन्वर्ट हुआ, ठीक। और रेस्ट मास अगर डिक्रीज हो रहा है तो ये समझ लो बच्चों यहां पर कि एनर्जी रिलीज हो रही है, प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल बन रहा है। एनर्जी कब रिलीज होगी? जब रेस्ट मास डिक्रीज करेगा। जब रेस्ट मास डिक्रीज करेगा तो जितना रेस्ट मास डिक्रीज कर गया वही एनर्जी में कन्वर्ट हुआ, मतलब एनर्जी रिलीज हुई तो प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है। प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है इसका मतलब प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा है, इसका मतलब कि binding energy of product minus binding energy of reactant करेंगे। ऐसे आप समझ सकते हो, ठीक। तो ये तीन तरीके हैं इसको समझने के। अब बच्चों यहां पर जरा समझना कि एक तो ये हो सकता है कि क्यू वैल्यू आपने फाइंड की और वो पॉजिटिव आ गई, उसी के फ्रेम में हम समझ भी रहे थे इसको। अब जरा फिर से थोड़ा दिमाग लगाओ, इसका क्या मतलब है। अगर क्यू वैल्यू पॉजिटिव आ रही है इसका क्या मतलब है कि एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक है। अगर क्यू वैल्यू पॉजिटिव है मतलब आप क्या बोलोगे, एनर्जी is released, ठीक है, मतलब कि जो न्यूक्लियर रिएक्शन है उसमें एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक। अगर एनर्जी रिलीज हो रही है तो ऐसे को हम बच्चों यहां पर क्या बोलेंगे, एक्सोथर्मिक बोलेंगे, ठीक है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, सीधा सीधा, ठीक। भाई अगर क्यू वैल्यू पॉजिटिव है इसका मतलब कुछ एनर्जी उधर रिलीज हो रही है। क्यू वैल्यू का मतलब ये कितना एनर्जी रिलीज हुई है, ठीक है। तो क्यू पॉजिटिव है मतलब एनर्जी रिलीज हो रही है, एनर्जी रिलीज हो रही है मतलब इसको एक्सोथर्मिक बोल सकते हो। और सुनो बच्चों, अगर क्यू पॉजिटिव है इसका मतलब जरा यहां से समझो क्या है कि एनर्जी कब रिलीज, भाई क्यू का मतलब है रिलीज्ड एनर्जी, क्यू वैल्यू में क्या बताती है कितना एनर्जी रिलीज हुई है। अगर क्यू वैल्यू पॉजिटिव मतलब एक्चुअल में एनर्जी रिलीज हो रही है, एनर्जी रिलीज हो रही है, इसका मतलब क्या है, एनर्जी कब रिलीज होगी, जब रेस्ट मास डिक्रीज करेगा। इधर से इधर जाएँगे तो रेस्ट मास डिक्रीज करेगा, मतलब कि प्रोडक्ट का रेस्ट मास कम है, रिएक्टेंट का ज्यादा था। तो इसको आप ऐसे भी कह सकते हो कि अगर ऐसा है इसका मतलब कि rest mass energy reactant side पर ज्यादा थी, प्रोडक्ट साइड पर कम हो गई, ठीक है। और जब बच्चों प्रोडक्ट साइड पर रेस्ट मास एनर्जी कम हो गई तो जो रेस्ट मास कम हुआ वो किसमें कन्वर्ट हुआ, एनर्जी में, तभी एनर्जी रिलीज हुई, ठीक, सीधी सीधी बात। दूसरा बच्चों इसको आप ऐसे भी कह सकते हो कि जो एनर्जी रिलीज हुई है, अगर उस साइड अगर, अगर प्रोडक्ट साइड रेस्ट मास कम है तो एनर्जी रिलीज हुई है, जो एनर्जी रिलीज हुई वो किस फॉर्म में, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, इसका मतलब प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है, प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है, ठीक है, ऐसे भी कह सकते हो, ठीक है, यहीं से देख के बोल सकते हो। तीसरा बच्चों अगर एनर्जी रिलीज हो रही है मतलब प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है, प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है मतलब कि बाइंडिंग एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट ज्यादा है, तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी रिएक्टेंट से ज्यादा है, इसका मतलब कि प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है, ठीक है, तभी तो रिएक्शन हो रही है स्टेबिलिटी गेन करने के लिए। तो आप बोल सकते हो बच्चों यहाँ पर प्रोडक्ट is more stable, ठीक है, प्रोडक्ट is more stable. सारी बातें देखो आपके सामने आ गई, ठीक। तो बच्चों इस तरीके से आपको ये समझना है। तो क्यू वैल्यू पॉजिटिव है, ये सारी चीज समझ में आ गई। लेकिन बच्चों अगर क्यू नेगेटिव होगा तो क्या होगा, किसी रिएक्शन में अगर क्यू वैल्यू मान लीजिए नेगेटिव है तो क्या मतलब है, समझना जरा। पहली बात तो बच्चों अगर क्यू नेगेटिव है इसका मतलब एनर्जी रिलीज नहीं हो रही है, एनर्जी आपको देनी पड़ेगी। क्यों, समझो यहाँ पर, जैसे मान लो बच्चों यहाँ पर कोई रिएक्शन है, ठीक, क्यू वैल्यू नेगेटिव होने का क्या मतलब है, क्यू वैल्यू नेगेटिव होने का मतलब ये है कि अगर आप रेस्ट मास एनर्जी को कंपेयर करो तो हम बोलेंगे रेस्ट मास एनर्जी, ठीक है, रिएक्टेंट, और यहाँ पर है रेस्ट मास एनर्जी प्रोडक्ट। जरा खुद से सोचो क्या होगा अगर क्यू वैल्यू नेगेटिव है, मतलब एनर्जी रिलीज नहीं हो रही है, एनर्जी रिलीज नहीं हो रही है, ठीक है, एनर्जी देनी पड़ रही है, इसका मतलब क्या है बच्चों, एनर्जी रिलीज कब होती थी, जब रिएक्टेंट से जब प्रोडक्ट में हम जाते थे और रेस्ट मास हमें कम होता दिखता था तो हम कहते थे कि जो रेस्ट मास नहीं दिख रहा वो एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, एनर्जी रिलीज हो गई। लेकिन यहाँ पर उल्टा होगा, यहाँ पर प्रोडक्ट का रेस्ट मास ज्यादा होगा, रिएक्टेंट का रेस्ट मास कम होगा। ये देखो ऐसे, मतलब जैसे मान लीजिए बच्चों कि रिएक्टेंट साइड पर रेस्ट मास मान लीजिए 10 एएमयू है और प्रोडक्ट साइड पर रेस्ट मास 10.2 एएमयू है। अब सोचो इसको थोड़ा, जब इधर का रेस्ट मास देखा तो 10 था, इधर का देखा 10.2 है, तो आप नहीं पूछोगे ये 0.2 एक्स्ट्रा कहां से आ गया और क्या ये रिएक्शन पॉसिबल है? बच्चों ये रिएक्शन तभी पॉसिबल है, जरा सोचो एक्स्ट्रा मास कहां से आया, तो इसका मतलब क्या है कि कुछ एनर्जी मास में कन्वर्ट हो गई है और कुछ एनर्जी मास में कन्वर्ट हो गई, मतलब हमें उधर से एनर्जी देनी पड़ेगी क्योंकि ये रिएक्शन अपने आप तो नहीं हो सकती। भाई ऐसा समझो, रिएक्टेंट में रेस्ट मास ज्यादा होता, प्रोडक्ट में रेस्ट मास कम होता, तो हम मान लेते कि भाई रेस्ट मास जो यहां पर तुम्हें कम दिखाई दे रहा है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, जैसा यहां हो सकता है ये। लेकिन यहां उल्टा हो रहा है, यहां पर रिएक्टेंट साइड रेस्ट मास मान लीजिए 10 है तो प्रोडक्ट साइड रेस्ट मास 10.2 है, तो ये 0.2 का रेस्ट मास एक्स्ट्रा कहां से आया? इसका मतलब कि कुछ एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो गई बच्चों, रेस्ट मास में। इसका मतलब क्या है कि ये तभी हो सकता है जब आप उधर से कुछ एनर्जी दो, यहां रिलीज नहीं होगी, यहां एनर्जी देनी पड़ेगी, तो ये एंडोथर्मिक हो गया। ठीक है, ये क्या हो गया बच्चों यहां पर एंडोथर्मिक, यहां पर आपको एनर्जी देनी पड़ेगी, रिलीज नहीं होगी। ठीक है, तो एक चीज तो ये समझ में आ गया कि रिएक्टेंट का रेस्ट मास कम है, प्रोडक्ट का रेस्ट मास ज्यादा है, तो उधर रेस्ट मास ज्यादा है, इसका मतलब रिएक्टेंट साइड हमें एनर्जी कुछ ऐड करनी पड़ेगी, तभी इस तरह की रिएक्शंस पॉसिबल है। ठीक है, अभी हम लिख लेंगे वो सभी पॉइंट्स। काइनेटिक एनर्जी में बात करें तो भी बच्चों में समझ में आता है क्या है भाई, अगर एनर्जी रिलीज होती, जैसा क्यू पॉजिटिव में हुआ था, अगर एनर्जी बच्चों रिलीज होती तो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में मिलती और प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होती। यहां उल्टा होगा, यहां प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी कम होगी, यहां पर प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी कम होगी, किससे, रिएक्टेंट से। ठीक है, यहां पर रिएक्टेंट साइड पर आपको काइनेटिक एनर्जी ऐड करनी पड़ेगी, तब जाके उधर रेस्ट मास बढ़ेगा। ठीक है, सीधा सीधा दिख रहा है। तो यहां पर क्या बोलोगे, प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी कम है, या इसी तरह से बोल सकते हो बच्चों, बाइंडिंग एनर्जी के टर्म्स में बोल सकते हो कि जो बाइंडिंग एनर्जी है वो यहां पर प्रोडक्ट की कम है, किससे, रिएक्टेंट से। ठीक है, तो ये सारी बातें बच्चों यहां पर फॉर्मूले को देख करके भी आप समझ सकते हो, बोल सकते हो। ठीक है, तो अब बात आती है, जैसे मान लीजिए बच्चों कोई भी एक रिएक्शन ले लें, जैसे मान लीजिए ए प्लस बी से मान लीजिए यहां पर सी प्लस डी बन रहा है, और जब हमने बच्चों इस, इस रिएक्शन के लिए क्यू वैल्यू देखी तो क्यू हमें नेगेटिव मिला, जैसे ये 10 है, ये 10.2 है, तो यहीं से समझ में आ रहा है कि अरे जब यहाँ, यहाँ 10 एएमयू है, यहाँ रेस्ट मास 10.2 है, तो 0.2 एक्स्ट्रा कहां से आएगा। ठीक है, तो सीधी सीधी बात है क्यू इसका क्या है, नेगेटिव है, कुछ एनर्जी यहां पर ऐड करनी पड़ेगी, कुछ काइनेटिक एनर्जी यहां ऐड करनी पड़ेगी। तो क्वेश्चन ये आता है कि भाई मिनिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी, जैसे मान लीजिए बच्चों ये बी है, ये बी का न्यूक्लियस है, और ये ए मान लीजिए कोई पार्टिकल है, ये ए मान लीजिए पार्टिकल है, और ये कुछ काइनेटिक एनर्जी से आ रहा है, ठीक है, और ये आके इस पर हिट करेगा, तब आगे रिएक्शन बढ़ेगी। ए का मास मान लीजिए बच्चों स्मॉल एम है, बी का मास लेट कर लो कैपिटल एम है, तो अब क्वेश्चन क्या होता है बच्चों कि ए को कम से कम कितनी काइनेटिक एनर्जी दें जिससे कि वो बी पर हिट करे और ये रिएक्शन हो जाए, ठीक है। तो इसका मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मूला बता दे रहा हूं, वो आप थोड़ा दिमाग में रखो, ठीक है। बाकी इसमें बहुत ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, बेसिक चीजें मैंने आपको समझा दी। आप पहले इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। बच्चों यहां पर एक बात तो अपने को ये समझ में आती है कि अगर आपको कोई एक न्यूक्लियर रिएक्शन गिवन है और उस न्यूक्लियर रिएक्शन में क्यू वैल्यू नेगेटिव है, इसका मतलब ये है कि एनर्जी रिलीज नहीं होगी। अगर आप चाहते हो कि ये न्यूक्लियर रिएक्शन कंप्लीट हो या न्यूक्लियर रिएक्शन पॉसिबल हो तो उसके लिए आपको कुछ एनर्जी ऐड करनी पड़ेगी रिएक्टेंट साइड पर, यानी कि एनर्जी रिलीज नहीं होगी, एनर्जी देनी पड़ेगी। तो मिनिमम कितना एनर्जी देनी पड़ेगी जिससे ये न्यूक्लियर रिएक्शन हो पाए, क्योंकि अगर वो एनर्जी हम नहीं देंगे तो न्यूक्लियर रिएक्शन ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो बच्चों यहां पर जरा समझना, जैसा भी मैं आपसे बोल रहा था कि सपोज यहां पर कोई एक पार्टिकल है, पार्टिकल मतलब कोई भी एक न्यूक्लियस हो सकता है, ठीक है। तो कोई एक न्यूक्लियस है या फिर जैसे न्यूट्रॉन एक पार्टिकल है वो हो सकता है, ठीक है। और ये मान लीजिए जा करके किसी न्यूक्लियस से यहां पर कोलाइड करता है, तो जिस न्यूक्लियस से कोलाइड कर रहा है उसका मास कैपिटल एम, ये पार्टिकल या न्यूक्लियस इसका मास स्मॉल एम, और इसके पास जो काइनेटिक एनर्जी है वो कम से कम कितनी होनी चाहिए जिससे कि रिएक्शन बच्चों आगे प्रोसीड हो पाए, ठीक है। तो मिनिमम काइनेटिक एनर्जी इस पार्टिकल या न्यूक्लियस को कितनी दें जिससे कि ये रिएक्शन पॉसिबल हो पाए, ठीक है। तो ये जो बच्चों काइनेटिक एनर्जी है इसकी मिनिमम वैल्यू जो है वो कितनी होती है, ये मैं डायरेक्ट आपको बता रहा हूं, एनर्जी और मोमेंटम कंजर्व करने के बाद ये रिजल्ट आता है, मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूं, याद रखना। ये वन प्लस पार्टिकल का मास डिवाइडेड बाय उस न्यूक्लियस का मास जिससे ये कोलाइड करने जा रहा है, one plus small M upon capital M. और बच्चों साथ ही साथ वो जो क्यू है ना, क्योंकि आप जानते हो इस रिएक्शन का जो क्यू वैल्यू है वो नेगेटिव है, तो आपको यहां पर क्या करना है, मॉड क्यू से मल्टीप्लाई करना है। या तो आप मॉड क्यू कर दो या इसमें माइनस से मल्टीप्लाई कर दो। जैसे मान लीजिए इसकी क्यू वैल्यू आ रही है माइनस टेन एम ई वी, तो माइनस हटा दीजिए या फिर मॉड ले लो तो भी टेन एम ई वी बचेगा, ठीक है, तो उससे मल्टीप्लाई कर देना। तो ये बच्चों यहाँ पर मिनिमम काइनेटिक एनर्जी है, अगर आप इससे कम एनर्जी देते हो या एनर्जी नहीं देते हो तो उस केस में ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। चलिए जैसे बच्चों यहां पर एक रिएक्शन लेना, ध्यान से समझना, इसका जो क्यू वैल्यू है वो नेगेटिव है। जैसे अगर मान लीजिए बच्चों यहां पर अपने पास है टू एच ई फोर, ठीक है, यानी कि एक हीलियम यहां पर है, हीलियम का न्यूक्लियस है या अल्फा पार्टिकल आप इसको कह सकते हो।
और ये बच्चों यहाँ पर एक न्यूक्लियर रिएक्शन करा रहे हैं हम सेवन एंड फोर्टीन से, ठीक है। तो क्या बनेगा यहाँ पर, मान लीजिए बच्चों यहाँ पर वन एच वन अलग हो गया, यानी कि एक प्रोटॉन निकल गया, तो यहाँ पर अपने पास क्या बचेगा, आप यहाँ से देख लो एट ओ और यहाँ पर कितना है सेवनटीन है, ठीक है भाई, यहाँ पर बैलेंस करके देख सकते हो एटीन एटीन, ठीक है ऐसे। तो बच्चों ये जो न्यूक्लियर रिएक्शन है, जब आप इसका क्यू वैल्यू फाइंड करोगे तो इसका क्यू आपको यहाँ पर कितना मिलेगा, नेगेटिव, और इसका क्यू वैल्यू नेगेटिव है, इसका मतलब क्या है कि ये रिएक्शन अपने आप नहीं हो सकती। पहली बात, यहाँ पर एनर्जी रिलीज नहीं हो रही है, देनी पड़ेगी, रिलीज नहीं हो रही है, देनी पड़ेगी। कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, कम से कम कितनी काइनेटिक एनर्जी इस अल्फा पार्टिकल को दें जिससे कि जब ये अल्फा पार्टिकल इस न्यूट्रॉन से हिट करे तो रिएक्शन पॉसिबल हो। तो बच्चों वो इस फॉर्मूले से हम फाइंड कर सकते हैं। कैसे, वन प्लस यहां पर बच्चों अल्फा पार्टिकल का मास आएगा, यहां पर नाइट्रोजन का मास आ जाएगा, तो वन प्लस अल्फा पार्टिकल का मास अपॉन नाइट्रोजन का मास, और जो क्यू आ रहा है उसके मॉड से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। वैसे तो आपको इस फॉर्मूले की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, इस पर तो क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन हाँ एक आपको इससे आइडिया लग जाता है कि हाँ भाई अगर क्यू नेगेटिव है तो हाँ, एक तो एनर्जी रिलीज नहीं हो रही है, एनर्जी देनी पड़ेगी, और एक मिनिमम अमाउंट रिक्वायर्ड है कि इससे कम एनर्जी, इससे ज्यादा रिक्वायर्ड है, मतलब कि आप इससे ज्यादा एनर्जी दोगे तभी रिएक्शन पॉसिबल है, ठीक है, इससे कम एनर्जी पर ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। अब बच्चों यहां पर एक क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन में अगर आप देखो तो बच्चों यहां पर बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का मास नंबर के साथ एक ग्राफ यहां पर गिवन है। कौन सा ग्राफ गिवन है? बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का मास नंबर के साथ एक ग्राफ गिवन है। इस ग्राफ में देखो तो कुछ न्यूक्लियस की बात की गई है, जैसे एक न्यूक्लियस है डब्ल्यू, इसका मास नंबर है 120 और पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी कितनी है इसके लिए 7.5 एमईवी। इसी तरह से एक न्यूक्लियस है एक्स, मास नंबर है 90 और पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी 8। वाई के लिए मास नंबर 60, पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी 8.5। जेड के लिए मास नंबर 30, पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी 5। यहां पर बच्चों कुछ रिएक्शंस लिखी हुई हैं, आपसे पूछ रहा है कि वो प्रोसेस बताइए या वो रिएक्शन इसमें बताइए जिसमें एनर्जी रिलीज हो, वो रिलीज एनर्जी। तो बच्चों एनर्जी रिलीज कब होगी? जब क्यू वैल्यू क्या हो, पॉजिटिव हो। एनर्जी कब रिलीज होगी? जब रिएक्टेंट की रेस्ट मास एनर्जी ज्यादा हो, प्रोडक्ट की रेस्ट मास एनर्जी कब हो। एनर्जी की रिलीज कब होगी आपको पता है, मैंने तीनों तरीके से आपको बता रखा है क्यू, तो क्यू पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। अब आप एक काम करो, पहले इसको खुद से ट्राई करो, फिर हम लोग सॉल्व करते हैं। तो बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो इस क्वेश्चन में आपसे ही बोला गया है कि इनमें से कौन सी रिएक्शन, कौन सा प्रोसेस है जिसमें एनर्जी रिलीज होगी।
ठीक है, पहले तो इस चीज को अच्छे से समझो बच्चों, एनर्जी रिलीज होने का मतलब क्या है कि क्यू वैल्यू पॉजिटिव है। इसको ऐसे समझ सकते हो, ऐसे भी समझ सकते हो भाई, क्यू वैल्यू क्या होती थी, रिएक्टेंट की rest mass energy minus product की रेस्ट मास एनर्जी। तो बच्चों अगर क्यू वैल्यू पॉजिटिव है इसका मतलब रेस्ट मास एनर्जी रिएक्टेंट की ज्यादा होनी चाहिए। ठीक है, रिएक्टेंट की रेस्ट मास एनर्जी किससे ज्यादा होनी चाहिए, प्रोडक्ट से ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन बच्चों प्रॉब्लम ये कि यहाँ पर रेस्ट मास एनर्जी का हमें कोई आइडिया नहीं लग रहा है, इसलिए हम इसका यूज नहीं कर सकते। दूसरा क्या बच्चों मैंने आपको बताया था कि अगर आप काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में लिखना चाहो तो प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट होता है। यानी कि अगर हम देखें, अगर प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी रिएक्टेंट से ज्यादा हो, ठीक है, अगर प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी रिएक्टेंट से ज्यादा हो तो भी क्यू वैल्यू पॉजिटिव होगी। लेकिन बच्चों यहाँ पर हमें काइनेटिक एनर्जी का भी आइडिया नहीं लग रहा है। तीसरा जो मैंने आपको तरीका बताया वो बाइंडिंग एनर्जी का है। तो अगर प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी रिएक्टेंट से ज्यादा है तो भी क्यू वैल्यू पॉजिटिव होगी। तो बच्चों अगर प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी रिएक्टेंट से ज्यादा है तो भी क्यू वैल्यू पॉजिटिव होगी। हम यहाँ पर, अ, बाइंडिंग एनर्जी के कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें बाइंडिंग एनर्जी का आइडिया लग रहा है यहाँ। और बच्चों कोई भी रिएक्शन तभी हो सकती है जब दोनों साइड आप यहाँ पर मास नंबर चेक कर लें, बैलेंस कर लें। ठीक है, चलिए एक एक करके चेक करते हैं। तो सबसे पहले बच्चों रिएक्शन यहाँ पर क्या है कि Y से यहाँ पर टू जेड बन रहा है। ठीक है, सबसे पहले तो बच्चों मास नंबर देखो, तो Y का जो मास नंबर है वो यहाँ पर बच्चों कितना है, 60। तो अगर मास नंबर देखें तो इसका मास नंबर है 60, और बच्चों यहाँ पर देखो Z का मास नंबर कितना है, 30, और यहाँ पर दो Z है, यानी कि टू इंटू थर्टी मतलब ये हो गया 60। तो बच्चों मास नंबर की तरफ से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मास नंबर दोनों साइड बैलेंस है। अब बात करते हैं बाइंडिंग एनर्जी की। देखिए एनर्जी रिलीज तभी होगी जब प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल होगा, मतलब कि प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, यहां पर जरा देखो, अगर हम, ये तो मास नंबर की बात हो गई, अब बच्चों हम बात करते हैं बाइंडिंग एनर्जी की। देखिए बच्चों Y की बाइंडिंग एनर्जी कितनी होगी, तो Y की बाइंडिंग एनर्जी होगी 60 इंटू एट पॉइंट फाइव। ध्यान से समझना, जो Y है उसके पर न्यूक्लियॉन के लिए बाइंडिंग एनर्जी कितनी है, 8.5, क्योंकि ये बच्चों बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, तो Y के न्यूक्लियस के लिए पर न्यूक्लियॉन जो बाइंडिंग एनर्जी वो 8.5 है, और नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कितने हैं, 60। तो अगर हम बच्चों यहां पर देखें तो Y के लिए बाइंडिंग एनर्जी कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगा बच्चों 60 इंटू एट पॉइंट फाइव, ठीक। जबकि बच्चों यहां पर अगर आप देखो टू जेड है ना, इसकी बाइंडिंग एनर्जी कितनी होगी, तो ये होगा टू इंटू, और Z के लिए बाइंडिंग एनर्जी कितनी होगी बच्चों, तो पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी 5 है, इंटू थर्टी कर दो, तो फाइव इंटू थर्टी।
ऐसे कर सकते हो। तो बच्चों देखो साफ साफ दिखाई दे रहा है, ये 8.5 इंटू सिक्सटी है और ये 5 इंटू सिक्सटी है, यानी कि प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी कम है। तो इसको देख के क्या पता चला कि जो बाइंडिंग एनर्जी है वो प्रोडक्ट की कम है रिएक्टेंट से। और बच्चों अगर प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी कम है, मतलब कि यहां पर आप सीधे सीधे कह सकते हो एनर्जी रिलीज नहीं होगी, यानी कि ये ऑप्शन नहीं हो सकता। तो अब सेकंड में आते हैं। सेकंड में बच्चों कह रहे हैं कि W से बन रहा है X plus Z। वैसे मैं आपको डायरेक्ट बता दूं, एक सिंपल सी बात समझो, रिएक्शन बच्चों वही पॉसिबल है जिसमें आपको ज्यादा स्टेबल प्रोडक्ट मिल रहा हो। और सबसे ज्यादा स्टेबल बच्चों कौन सा है यहां पर, जिसके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा है। तो सबसे ज्यादा स्टेबल तो बच्चों Y है। तो अगर किसी प्रोसेस में आपको Y बनता हुआ दिख रहा है तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं आपको पूरा तरीका बता दे रहा हूं ताकि कैसा भी क्वेश्चन आए तो आप कर पाओ। इसी तरह बच्चों सेकंड चेक करें तो यहां पर क्या है, W से आपको बनाना है X plus Z। जरा चेक करते हैं ये पॉसिबल है कि नहीं। सबसे पहले बच्चों मास नंबर देखो, W का मास नंबर कितना है 120, ठीक है। तो यहां पर 120 न्यूक्लियॉन्स है। बच्चों X के लिए मास नंबर कितना है 90 और Z के लिए कितना है 30। तो बच्चों मास नंबर की तरफ से तो ओके है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आप ऐड करके देख लो 120, इधर भी 120। अब बात करते हैं बच्चों बाइंडिंग एनर्जी की, जरा उसको समझना। बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो W के लिए बाइंडिंग एनर्जी कितनी हो जाएगी, तो आपको पता है पर न्यूक्लियॉन कितनी है 7.5 और नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन कितने हैं 120। तो इसके लिए हो जाएगा बच्चों 120 इंटू सेवन पॉइंट फाइव। जबकि X के लिए देखा जाए तो बच्चों देखो पर न्यूक्लियॉन 8 है और नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन 90 है, तो यहां पर क्या होगा 90 इंटू एट। इसी तरह से बच्चों Z के लिए अगर आप देखते हो तो ये कितना हो जाएगा 5 इंटू थर्टी ऐसे, ठीक है, सीधा सीधा। तो बच्चों यहां पर अगर आप देखो फिर से आपको करना क्या है, ये बाइंडिंग एनर्जी किसकी है, ये बाइंडिंग एनर्जी बच्चों रिएक्टेंट की, और इनको जब आप ऐड कर दोगे तो ये क्या मिल जाएगा, बाइंडिंग एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट। और बच्चों आप इसको सॉल्व करके देख लेना, वैसे सीधे सीधे दिखाई दे रहा है, तो प्रोडक्ट की जो बाइंडिंग एनर्जी यहां पर भी आपको कम मिलेगी रिएक्टेंट से, ठीक है। तो बच्चों सीधा सीधा हम यहां पर क्या कह सकते हैं, यहां पर भी बाइंडिंग एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट कम है किससे, बाइंडिंग एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट से। तो ये रिएक्शन भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहां पर रिलीज नहीं होगी एनर्जी। बच्चों थर्ड में अगर चेक करें तो W से टू वाई बन रहा है। अब जरा इसको थोड़ा समझना अच्छे से, W से यहां पर क्या बन रहा है टू वाई। अब देखो W का बच्चों यहां पर मास नंबर कितना है 120 और इधर हो जाएगा टू इंटू वाई का कितना है बच्चों 60, तो मास नंबर बैलेंस हो गया। और बच्चों अगर हम बाइंडिंग एनर्जी की बात करें तो W के लिए आप क्या लिखोगे 7.5 इंटू वन ट्वेंटी, जबकि बच्चों टू वाई के लिए टू इंटू सिक्सटी इंटू बच्चों y के लिए पर न्यूक्लियॉन कितना है 8.5। तो यहां बच्चों 120 इंटू सेवन पॉइंट फाइव है, यहां 120 इंटू एट पॉइंट फाइव है, मतलब कि ये ग्रेटर है। यानी कि यहां पर अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं binding energy for product is greater than that for reactant. और प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा है, मतलब कि बच्चों यहां पर एनर्जी रिलीज होगी।
ठीक है, यहाँ पर एनर्जी बच्चों रिलीज होगी, यानी कि जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो थर्ड है। इसी तरह से आप लास्ट वाला भी चेक कर सकते हो। ठीक है, तो अभी आप इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। बच्चों यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में अगर आप देखो तो एक रिएक्शन गिवन है, न्यूक्लियर रिएक्शन। इस न्यूक्लियर रिएक्शन में क्या है, वन एच टू और वन एच टू ये रिएक्ट करेंगे और क्या बनेगा बच्चों यहाँ पर टू एच ई फोर यानी कि हीलियम बनेगा और कुछ एनर्जी रिलीज होगी। जो एनर्जी रिलीज होगी उसी को हम यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, क्यू वैल्यू, मतलब नेट कितना एनर्जी रिलीज हो रही है। जैसे हमने कुछ एनर्जी यहाँ पर दी होगी, कुछ एनर्जी यहाँ पर रिलीज हो रही है, तो नेट कितना रिलीज हो रही है, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, क्यू वैल्यू। तो आपको यहाँ पर नेट कितना एनर्जी रिलीज हो रही है ये फाइंड करना है, या फिर आप इसको बोल सकते हो कि हमें इस न्यूक्लियर रिएक्शन की क्यू वैल्यू फाइंड करनी है। और गिवन क्या है वो देखो बच्चों, यहाँ पर आपको binding energy per nucleon given है, किसके लिए, एक तो आपको हीलियम के लिए binding energy per nucleon given है, कितना है 7.047 एमईवी, और हाइड्रोजन के लिए आपको binding energy per nucleon given है इतना, ठीक, क्यू वैल्यू फाइंड करना है। तो बच्चों एक बात हमें पता है, क्यू वैल्यू को हम रेस्ट मास एनर्जी के टर्म्स में भी लिख सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में भी लिख सकते हैं और बाइंडिंग एनर्जी के टर्म्स में भी लिख सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर आपको बाइंडिंग एनर्जी गिवन है तो बाइंडिंग एनर्जी के टर्म्स में लिखो। तो बच्चों यहाँ पर हम क्यू वैल्यू क्या लिखेंगे, binding energy of product minus binding energy of reactant. अगर आपको बाइंडिंग एनर्जी के टर्म्स में बात की जा रही है तो प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी में से रिएक्टेंट की बाइंडिंग एनर्जी माइनस कर दो। अब बच्चों देखो प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी क्या होगी, तो प्रोडक्ट के साइड में आपके पास क्या है, हीलियम है। तो हीलियम की बाइंडिंग एनर्जी अगर आपको चाहिए तो देखो पर न्यूक्लियॉन कितनी है, 7.047, और इसमें न्यूक्लियॉन कितने हैं, 4। तो यहां पर क्या हो जाएगा बच्चों, 4 इंटू 7.047, ठीक है, इतने एमईवी क्या हो गया बच्चों यहां पर प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है। पर न्यूक्लियॉन कितना है 7.047 और नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन कितने हैं 4, मल्टीप्लाई कर दिया तो टोटल इसकी बाइंडिंग एनर्जी आ गई। अब इसमें से क्या माइनस करना है बच्चों, रिएक्टेंट में देखो तो यहाँ पर one S two, one S two, तो टोटल अगर आप देखो तो दो न्यूक्लियॉन यहाँ पर है, दो यहाँ पर है, मतलब टोटल 4 न्यूक्लियॉन्स है। और पर न्यूक्लियॉन हाइड्रोजन के लिए कितना है 1.112 और 4 न्यूक्लियॉन्स है तो 4 इंटू वन पॉइंट वन वन two ऐसे कर सकते हो, इतने एमईवी है ना, ये हो गया। अब बच्चों जब हम इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो यहाँ पर कितना आएगा, आप इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई करो, ये कितना आ रहा है 28 पॉइंट कितना बन जाएगा बच्चों ये 188, ठीक है, इतना आ रहा है। तो ये तो आपको इतना मिल गया, यानी कि 28.188 एमईवी किसकी बाइंडिंग एनर्जी आ गई, प्रोडक्ट की, यानी कि हीलियम की। और बच्चों रिएक्टेंट साइड अगर हम देखें, सीधा सीधा दिख रहा है कितना आ जाएगा बच्चों ये माइनस फोर पॉइंट फोर फोर eight, ठीक है। तो ये बच्चों यहां पर आपको क्या मिल गया, रिएक्टेंट की बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है, इतने एमईवी।
अब बच्चों इसमें से इसको माइनस कर दो तो आपको यहाँ पर क्यू वैल्यू इसकी मिल जाएगी। भाई यही आपसे पूछा गया था, तो ये यहाँ पर बच्चों कितना आ जाएगा, 23.740 या 74 लिख सकते हो, इतने एमईवी, ठीक है। तो बच्चों देखो, अगर आपसे इस क्वेश्चन में ये पूछा जाता कि रिलीज्ड एनर्जी कितनी है तो भी हमारा आंसर यही होता, नेट कितना एनर्जी रिलीज होगी हमारा आंसर यही होता, इस न्यूक्लियर, न्यूक्लियर रिएक्शन की क्यू वैल्यू कितनी है तो भी हमारा आंसर यही होता। और देखो क्यू वैल्यू क्या आ रही है, पॉजिटिव, क्योंकि बच्चों यहाँ पर क्यू वैल्यू पॉजिटिव है इसलिए क्या है, एक्सोथर्मिक है। मतलब बच्चों यहाँ पर क्या है, आप कह सकते हो प्रोडक्ट is more stable. क्या बोल सकते हो बच्चों यहाँ पर, प्रोडक्ट is more stable. क्यों? क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन प्रोडक्ट के लिए ज्यादा है, प्रोडक्ट इसलिए ज्यादा स्टेबल है, क्यू वैल्यू पॉजिटिव है, तो ये रिएक्शन अपने आप हो जाएगी, ठीक है। नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। बच्चों यहाँ पर आपके सामने एक ग्राफ है, इस ग्राफ को अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो वाई एक्सिस पर क्या है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, और एक्स एक्सिस पर अपने पास क्या है, मास नंबर है। और यहाँ पर अगर आप देखो तो इस तरीके का आपको एक ग्राफ गिवन है, ठीक है। सबसे पहले इस ग्राफ को बहुत अच्छे से देखो और समझो। अगर यहाँ पर आपसे ये पूछा जाए कि मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियाई कौन से हैं, तो क्या हम इस ग्राफ को देख के बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं। कैसे भाई? हमें ये पता है कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जिसके लिए ज्यादा होगा वो ज्यादा स्टेबल होंगे। बच्चों यहाँ पर अगर आप देखो तो 1 से लेके, या फिर आप ये कह सकते हो कि 100 तक है ना, 1 से लेके 100 तक के जो न्यूक्लियस हैं जिनका मास नंबर 100 से कम है, उनके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन 2 एमईवी है। 100 से 200 के बीच में बाइंडिंग एनर्जी 8 एमईवी है, और 200 से आगे चले जाएँ तो उनके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन 4 से 6 के बीच में है। तो बच्चों एक बात तो समझ में आती है कि वो न्यूक्लियाई जिनका मास नंबर 100 और 200 के बीच में है, उनके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा है। तो पहली बात तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि वो न्यूक्लियाई जिनके लिए मास नंबर 100 से 200 के बीच में है, ठीक है, वो न्यूक्लियाई जिनके लिए मास नंबर 100 से 200 के बीच में, ठीक है, ये वाले जो न्यूक्लियाई हैं वो मोस्ट स्टेबल है, ठीक है, ठीक है, वो मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियाई है। क्यों मोस्ट स्टेबल है बच्चों? क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इनके लिए सबसे ज्यादा है, ठीक। तो एक बात समझो, हर कोई इनके जैसा बनना चाहेगा जो मोस्ट स्टेबल है, चाहे लाइट न्यूक्लियाई हो, है ना, हल्के न्यूक्लियाई हो, वो फ्यूजन की हेल्प से मतलब कंबाइन होके इनके जैसा बनना चाहेंगे, यानी मिड रेंज में आना चाहेंगे, स्टेबल, स्टेबिलिटी गेन करना चाहेंगे, या फिर हैवी न्यूक्लियाई हो, फ्यूजन होगा, ब्रेक होंगे और ऐसा बनना चाहेंगे, है ना, यही तो होगा। लेकिन ये इनमें कन्वर्ट नहीं होंगे, है ना, क्योंकि ये तो ऑलरेडी स्टेबल है, ठीक। तो जरा एक एक ऑप्शन पढ़ते हैं।
बच्चों फर्स्ट ऑप्शन में बोला गया है, ध्यान दीजिएगा, फ्यूजन। फ्यूजन का मतलब क्या है? जहां पर दो न्यूक्लियस, अ, दो लाइट न्यूक्लियस कंबाइन होंगे और एक मिड रेंज न्यूक्लियाई बनाएंगे, यही तो मतलब है, और एनर्जी रिलीज होगी। तो फ्यूजन ऑफ टू न्यू, ध्यान देना टू, ओनली टू न्यूक्लियाई, केवल दो न्यूक्लियाई हैं, है ना, two nuclei with mass number lying in the range one to fifty will release energy. बच्चों जरा देखो यहां पर, ये कह रहे हैं कि दो न्यूक्लियस लो, तीन नहीं, केवल दो, दो न्यू-, न्यूक्लियस लो, दो न्यूक्लियाई लेने हैं जिनका मास नंबर वन से फिफ्टी के बीच में है, मतलब फिफ्टी से भी कम है, लेस देन फिफ्टी है, और उनका फ्यूजन हो, हो और साथ ही साथ एनर्जी रिलीज हो। सोचो क्या ये पॉसिबल है? बच्चों अगर आपने फिफ्टी से कम मास नंबर के दो न्यूक्लियाई लिए, ठीक है, सपोज आपने फिफ्टी से कम, अ, एक फोर्टी एट ले लिया, एक फोर्टी नाइन ले लिया, तो भी इनके मास नंबर कंबाइन होके जो भी होगा वो हंड्रेड से तो कम ही होगा ना। अरे भाई फिफ्टी फिफ्टी के दो मिल जाए तो हंड्रेड होता है, यहां पर फिफ्टी से कम मास नंबर के दो न्यूक्लियाई की बात कर रहा है। तो अगर फिफ्टी से कम मास नंबर के दो न्यूक्लियाई हैं, यानी कि बच्चों आप सीधे सीधे समझो कि अगर दो न्यूक्लियाई हैं, एक का मास नंबर ए वन है, दूसरे का ए टू है, और ये भी फिफ्टी से कम है, ये भी फिफ्टी से कम है, तो इनको ऐड करोगे तो ये हंड्रेड से कम होगा ना। तो मतलब अगर यहाँ के दो न्यूक्लियाई फिफ्टी से कम वाले दो न्यूक्लियाई कंबाइन हो भी गए तो भी वो बच्चों मिड रेंज में नहीं आ पा रहे। क्यों? क्योंकि मिड रेंज हंड्रेड के आगे स्टार्ट हो रही है, मिड रेंज हंड्रेड से टू हंड्रेड। देखो जब तक ये वाला इनका फ्यूजन होके यहां नहीं आते तब तक एनर्जी रिलीज नहीं होगी। बात समझ में आ रही है? जब तक ज्यादा स्टेबल प्रोडक्ट नहीं बनाएंगे तब तक एनर्जी रिलीज नहीं होगी। तो फिफ्टी से कम वाले दो अगर कंबाइन हो भी गए तो इनका सम हंड्रेड से कम आ रहा है, इसका मतलब बच्चों यहां पर एनर्जी रिलीज नहीं होगी, मतलब ये प्रोसेस नहीं हो सकता, गलत है। आगे बढ़ते हैं, सब कुछ वही है बच्चों, बस यहां चेंज आ गया है। कह रहे हैं कि दो न्यूक्लियस का फ्यूजन कराइए, सॉरी फ्यूजन कराइए, मतलब कि दो न्यूक्लियस उनका फ्यूजन कराइए और वो इक्यावन से हंड्रेड की रेंज वाले होने चाहिए। हाँ ये हो सकता है, जैसे मान लीजिए बच्चों एक सिक्सटी आपने ले लिया, ठीक है, और एक आपने यहां पर कोई भी ले लिया, एट्टी ले लिया, ठीक है, तो कंबाइन होके वो हंड्रेड और टू हंड्रेड के बीच में आ सकते हैं, मतलब ये वाला प्रोसेस हो सकता है ऐसे। और बच्चों अगर यहां पर लाइट न्यूक्लियाई मिड रेंज में आते हैं तो फिर एनर्जी रिलीज होगी, मतलब ये करेक्ट है, ठीक है, बिल्कुल सही है। अब यहां पर देखिए, अब बात की जा रही है फीजन की, ये कह रहे हैं फीजन, और किसका फीजन? हंड्रेड से टू हंड्रेड वाले का, पॉसिबल ही नहीं है बच्चों। हंड्रेड से टू हंड्रेड वाले तो मोस्ट स्टेबल है, और जो पहले से ही स्टेबल है वो किसी और में कन्वर्ट नहीं होना चाहेगा। और ये कह रहे हैं कि 100 से 200 के बीच में दो, अ, कोई भी एक न्यूक्लियस का फ्यूजन कराइए, पॉसिबल ही नहीं है। अगर होगा भी तो एनर्जी रिलीज नहीं होगी, मतलब नहीं, इसका हटा दो। लास्ट में क्या लिखा है, फ्यूजन ऑफ अ न्यूक्लियस, और ऐसा न्यूक्लियस जो 200 से 260 के बीच में लाई कर रहा है, मतलब हैवी, ये वाला यहां पर, हाँ तो ये वाला यहां आ सकता है, बिल्कुल सही है। इसका भाई देखो 200 से ऊपर वाला है, ठीक है, तो अगर उसका फ्यूजन होता है तो 100 से 200 के बीच में आ सकता है ये, ठीक है, तो हाँ बिल्कुल सही है, ये हो सकता है। यानी कि बच्चों करेक्ट ऑप्शन देखें तो एक तो बी करेक्ट है और एक डी करेक्ट है, ठीक है। तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। आ, मतलब यहां पर बच्चों थोड़ा इधर आपको केयरफुल रहना है, क्योंकि देखो जब थ्योरी बताई जाती है तो उसमें तो बहुत आसानी से बता दिया जाता है कि दो लाइट न्यूक्लियस का फ्यूजन होगा और वो मिड रेंज न्यूक्लियाई बनाएंगे और एनर्जी रिलीज होगी। लेकिन बच्चों आपको यह भी तो देखना है कि वो पॉसिबल भी तो हो मास नंबर के बेसिस पर। अब 50 से कम के दो न्यूक्लियस अगर फ्यूजन हो भी जाए तो 100 से ऊपर बढ़ नहीं पाएंगे, यानी कि वो मिड रेंज में आ ही नहीं पाएंगे, और जब मिड रेंज में आएंगे नहीं तो एनर्जी रिलीज नहीं होगी। इसलिए बच्चों यहां पर बी करेक्ट है, ए इनकरेक्ट है, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान देना है, नोट करें बच्चों। यहां पर बाइंडिंग एनर्जी और बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन से रिलेटेड बिल्कुल एक छोटा सा क्वेश्चन आपके सामने है जो काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है find binding energy per nucleon for 26 Fe 56। वैसे भी बच्चों हमें पता है कि मास नंबर 56 यानी कि Fe 56 के लिए binding energy per nucleon maximum होता है, यानी कि मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस है। यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि इसके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्या होगा, ठीक है, कैलकुलेट करना है आपको। सबसे पहले तो बच्चों यहां देखो, आपको किसका किसका मास गिवन है, जैसे यहां पर वन एच वन का मास गिवन है। वन एच वन वन का मतलब बच्चों प्रोटॉन की बात की जा रही, भाई वन एच वन वन का मतलब क्या, एक प्रोटॉन है और जीरो न्यूट्रॉन है, मतलब प्रोटॉन की बात की जा रही। तो प्रोटॉन का मास आपको यहां पर गिवन है 1.007825 एमयू। इसी तरह बच्चों न्यूट्रॉन का मास आपको यहां पर गिवन है 1.008665 एमयू। इसी तरह से बच्चों यहां पर 26 Fe 56 का मास गिवन है। अब आपको इसका यूज करके बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन फाइंड करना है, ठीक। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चों सबसे पहले तो आप ये समझो कि बाइंडिंग एनर्जी पहले तो फाइंड करो, फिर उसके बाद पर न्यूक्लियॉन फाइंड करना। बाइंडिंग एनर्जी के लिए बच्चों हम फाइंड करेंगे सबसे पहले मास डिफेक्ट, ठीक है। सबसे पहले हम क्या फाइंड करेंगे, मास डिफेक्ट। तो बच्चों मास डिफेक्ट आप जानते हो क्या होता है, हमें पता है न्यूक्लियॉन्स का मास जो होता है वो न्यूक्लियस के मास से ज्यादा होता है, और जितना ज्यादा होता है वही मास डिफेक्ट होता है। तो ये क्या होगा बच्चों, ये होता है mass of nucleons minus mass of nucleus, यही तो मतलब है ना इसका। अब बच्चों न्यूक्लियॉन्स का मास मतलब देखो यहाँ पर, जैसे कि ये देखो 26 यहाँ पर क्या है बच्चों प्रोटॉन्स, तो यहाँ पर देखो न्यूक्लियॉन्स का मास क्या होगा 26 इंटू वन प्रोटॉन का मास कितना 1.007825, तो ये बच्चों क्या हो गया प्रोटॉन्स का मास, ठीक है, ये हो गया टोटल मास ऑफ प्रोटॉन। इसी तरह से बच्चों न्यूट्रॉन का मास कितना होगा, तो देखो 56 टोटल न्यूक्लियॉन्स है, उसमें से 26 प्रोटॉन हो गए, तो बचे कितने बच्चों 30, यानी कि सीधा सीधा तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है भाई 56 ये है, इसमें से 26 माइनस कर दो तो 30 न्यूट्रॉन्स आपके पास हो गए, ठीक है। तो एक न्यूट्रॉन का मास कितना है 1.008665, इसमें बच्चों 30 से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको टोटल न्यूट्रॉन्स का मास मिल जाएगा, मतलब ये बच्चों न्यूक्लियॉन्स का मास हो गया। और इसमें से न्यूक्लियस का मास सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, न्यूक्लियस का मास बच्चों यहाँ पर कितना है माइनस 55.934939, ठीक है। बच्चों जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एएमयू में ये पता चल जाएगा कि मास डिफेक्ट कितना है, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो बच्चों ये जो मास डिफेक्ट आएगा, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा 0.528461 एएमयू, ठीक है। ये आपको क्या मिल जाएगा बच्चों यहाँ पर मास डिफेक्ट, यानी कि बच्चों यही वो मास है जो एनर्जी में कन्वर्ट हुआ होगा, ठीक है, बाइंडिंग एनर्जी में। तो जब आप बच्चों यहाँ पर बाइंडिंग एनर्जी निकालोगे, मतलब कि delta M into C square, यही तो होता है भाई, मास डिफेक्ट पता है तो इसको एनर्जी में कन्वर्ट कर लो। तो क्या करोगे, एएमयू में आपको पता है कितना है यहाँ पर 0.528461, ठीक है, इतने एएमयू है। और बच्चों इसको किस में कन्वर्ट करना है, एनर्जी में, तो 931.5 से मल्टीप्लाई कर दो, इतने एमईवी की बाइंडिंग एनर्जी आपको यहाँ पर मिल जाएगी सीधा सीधा। तो बच्चों जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आपको मिल जाएगा यहाँ पर 492.26 एमईवी। ये बच्चों हमें क्या मिल गया, बाइंडिंग एनर्जी। अब जब हमें इसकी टोटल बाइंडिंग एनर्जी पता चल गई तो binding energy per nucleon find कर सकते हैं। बच्चों बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन के लिए क्या करना है, टोटल बाइंडिंग एनर्जी 492.26 एमईवी, और बच्चों कितने न्यूक्लियॉन्स है इसमें 56, डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा 8.79 एमईवी पर न्यूक्लियॉन, ठीक ऐसे। तो बच्चों बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कितना आ रहा है 8.79, ठीक है, अप्रॉक्स है, कैलकुलेशन है तो उसके हिसाब से आया ये। तो बच्चों इस तरीके से ये बेसिक लेवल की जो कैलकुलेशन है, अच्छा ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव होता है लेकिन बच्चों आपको करना पड़ेगा, ठीक है। हो सकता है एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो फिर इस तरह के डाटा के साथ आपको ठीक है, ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना, थोड़ा बहुत ये सारी चीजों पर आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। इसको ऐसा मत करना कि क्वेश्चन देखा आपको लगा ये तो आप कर ही लोगे, इसमें से इसको ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, ये तो हम कर ही लेंगे, मल्टीप्लाई करना है कर ही लेंगे, ऐसा मत करना, इसको सॉल्व करके लास्ट तक आंसर तक जरूर पहुंचना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, पूरा लेक्चर अच्छे से रिवाइज करिए, ठीक है। Q value, Q value positive होना, नेगेटिव होना, binding energy, kinetic energy, binding energy per nucleon, stability, graph से क्वेश्चंस को सॉल्व करना, ये सब एक बार अच्छे से रिवाइज करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय।